Hello students, next हम डिस्कस करेंगे Exercise 14.1 के लिए question number 4, find the amount and the compound interest on 25260। मतलब कि प्रिंसिपल दे रखा है आपको 2560 रुपीस। वन एंड हाफ ईयर के लिए ये परसेंट, अ, इंटरेस्ट रेट दे रखा है आपको, interest being compound semi annually. Semi annual का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर सिक्स सिक्स मंथ में चुकाए जाएंगे पैसे, और सिक्स सिक्स मंथ का मतलब हो गया सेमी एनुअली। तो अगर ये वन एंड हाफ ईयर है तो तीन पार्ट के अंदर आंसर निकलेगा, पहले सिक्स मंथ के लिए, फिर सिक्स मंथ के लिए, फिर सिक्स मंथ के लिए। इस कंडीशन जब भी सेमी एनुअली होता है तो आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो हाफ हो जाता है, यानी six one by four percent जो है वो डिवाइड बाय टू हो जाएगा। तो फोर सिक्स आर ये ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर फिर अपॉन टू, कितना हो गया ये twenty five upon eight percent हो गया। अब ये कायदे से समझ गए, ठीक है। अब निकालो सबसे पहले interest for first year. First year के लिए यानी वन ईयर के लिए इंटरेस्ट कितना बनेगा आपका, 2560 मल्टीप्लाई 25 अपॉन 8 मल्टीप्लाई 1 और फिर ये डिवाइड में ये 100 आ गया है। समझ में आया? यानी आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है 2560 को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ किससे, 25 से, जो इक्वल में वैल्यू आएगी उसको मैं डिवाइड कर देता हूँ 800 से। हाउ मच आ गया, 80 रुपीज आपका इंटरेस्ट रेट लगा है। अब मुझे बताओ जो प्रिंसिपल होगा फॉर सेकंड, ये ईयर नहीं होगा, ये सेमी ईयर होगा ना, सेमी एनुअली होगा। Principal for second semi annually क्या हो जाएगा बताओ, जो 2560 था उसमें ऐड कर दो 80 रुपीज को। अगर मैं इसको 80 रुपीज ऐड कर देता हूं, eight six fourteen five one six two six four zero rupees, तो समझ में आया? 40 ऐड करा, 2600 और 40 और ऐड किया, मतलब कि ये प्रिंसिपल अमाउंट होगा सेकंड, ये मतलब आपका अमाउंट है फर्स्ट ईयर के बाद, तो सेकंड ईयर के लिए एज अ प्रिंसिपल वर्क करेगा। इस अमाउंट पर आप इंटरेस्ट निकालो, interest for, uh, second year, uh, 2640, 2640 multiply rate of interest हो गया 25 अपॉन 8, फिर ये 1। अगेन सेम कंडीशन कर रहा हूं मैं, 2640 को मल्टीप्लाई कर दिया मैंने 25 से, इक्वल्स टू में जो आया उसको मैंने डिवाइड कर दिया किससे, 800 से, कितना आ गया 82.5। इंटरेस्ट फॉर सेकंड ईयर है ना, सेकंड ईयर का इन्वेस्ट है, आ, इंटरेस्ट है। अब मैं ये कह रहा हूं कि सेकंड ईयर का जो मेरा इंटरेस्ट है वो 82.5 है, तो जो प्रिंसिपल होगा फॉर थर्ड ईयर है ना, थर्ड ईयर के लिए जो इंटरेस्ट होगा वो 2640 के साथ ऐड कर दिया मैंने 82.5, यानी 2640 के साथ हम ऐड कर रहे हैं 82.5, कितना आ गया 2722।
point five. क्या आया मेरे पास भाई? Two seven two two point five rupees third. अब इसका इंटरेस्ट निकालो, इंटरेस्ट फॉर थर्ड, ये सेमी ईयर होगा या फिर सेमी एनुअली होगा ना, ईयर नहीं लिखा जाएगा ना। Two seven two two point five multiply twenty five upon eight multiply hundred, यानी कि two seven two two point five को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं किससे, ट्वेंटी फाइव से, जो वैल्यू आई है उसको मैं डिवाइड कर रहा हूं एट हंड्रेड से, eighty five point zero seven, zero seven seven eight, हाँ राउंड ऑफ में इसको अपन eighty five point zero eight rupees लिख सकते हैं ना। ये इंटरेस्ट ध्यान रखना। अब इंटरेस्ट को क्या करते हैं अपन, ऐड कर देते हैं। अब मैं अमाउंट लिख रहा हूं यहाँ पर, amount after, uh, three semi annually years कितना हो जाएगा बताओ, uh, two seven two two point five principal था ना, टू सेवन टू टू, इसमें मैं ऐड कर देता हूँ एट्टी फाइव पॉइंट जीरो एट, यानी कि आपको two seven two two point five इसमें ऐड कर देना है एट्टी फाइव पॉइंट जीरो एट को, कितना आ गया टू एट जीरो सेवन, यही आया ना, एक second, two eight zero seven point five eight rupees, ठीक है। अब आपसे सी आई पूछ रहा था, तो सी आई क्या होता है भाई, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, लिखो two eight zero seven minus two five six zero point fifty eight है ये ना, फिफ्टी एट है, फोर्टी एट, फिफ्टी, एट्टी फाइव था, फिफ्टी एट है ये, वापस से लिख देता हूँ मैं इसको यार, two eight zero seven point five eight, तो two eight zero seven point five eight में से माइनस किया हमने टू फाइव सिक्स जीरो को, कितना आ गया मेरे पास two forty seven point five eight rupees. अब बताओ क्या समझ नहीं आया इन दोनों समय। So this is your amount and this is your C I. Complete question number four. Next मिलेंगे हम फिफ्थ पर।